नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर एस्पीदे, कॉंसल्टेंट हमिपेदिक फिजिशियाल एन नुट्रिशनिस्ट आप लोगों से आज एक छोटा सा एक वीडियो में कोशिश करूँगा ये समझाने का जो standing exercise होते हैं, अगर आप खारे हैं, तो low back pain के लिए आप क्या-क्या standing exercise कर सकते हैं मेरे चैनल पे एक playlist है, जो योगा बोलके जिसमें cervical spine के लिए exercise cervical spondylitis के एक अलग वीडियो है, और एक वीडियो है low back pain के लिए तो ये low back pain एक ऐसा problem होते जा रहा है, जो हर patients का मुझको देखने को मिल रहा है और बहुत सारे patients हम लोगों को हर रोज मिलते हैं, online में, YouTube के comment box में, WhatsApp में मेरे साथ contact करते हैं, मैं हर patient को ही बोलता हूं के low back pain हो, spondylitis हो, आपको अर्थाराइटी कार्स करके अगर आपका कोई भी pain का related हो तो आपको exercise करना ही है, irrespective of आप, हुमिपेदी, अलोपेदी, आयुरुपेदी, कोई भी treatment ले, तो physiotherapist के पास जाना, बहुत पैसा खर्चा करके हर दिन 600, 700, 800 रूपिया दे के exercise करना, वो जब आप exercise severity में आपका pain होता है, तो 15 दिन एक महिने के लिए ठीक है, लेकिन सारा जिंदेगी आपको कुछ ना कुछ exercise करते रहना है, और खास करके अगर आपका low back pain है, जो lumbar spondylitis के कारन होता है, उसके लिए बहुत आपको time नहीं मिल ला है, और आपको late के exercise करना, line posture में exercise करने का time आपको नहीं है, लेकिन business के जगा, office में कहीं पे भी आपको थोरा सा 10-15 मीट, आदा गंदा का time मिल जाता है, तो कुछ standing, handy, ऐसे ही straight बनके आप exercise करते हैं, वो कर सकते हैं, वो मैं आपको आज share कर रहा हूं, त side में कहीं पे ये laser room हुआ, तो वहां पे या business के जगा पे अंदर में किसी room में, या घर में भी 10-15 मीनित में आप कर सकते हैं, तो मेरे साथ ये जो जो भी poses मैं कर रहा हूं और बोलना हूं इसको ध्यांग दीजिए, सबसे starting में है shoulder joint का, आपको जो खरा रहना है, वो है, ऐसे करके, मतलब ये जो pelvic tilt हम लोगों का है, ये आपका ऐसा रहेगा, state रहेगा, ये बाहर ऐसा निकना नहीं रहना चाहिए, और पैर जो है, दोनों पैर जो है, थोरा सा नजदिक लाईएगा, इसको ऐसे करके distance मत create कीजिएगा दोनों पैर के बीच में, तो ऐसे करके आपको खर shoulder rotation clockwise आपको 10 time करना है, 1,2,3 करके 10 तक count करना है, फिर anti clockwise आपको 1,2,3 करके 10 तक count करना है, इसका 10,10 count करके 3 set करना है, इसका भी 3 set करना है clockwise, anti clockwise, ये क्यों करना है, ये आपका हम लोगा जो back muscles है, जो latissimas, dorsi हम लोग होता है, जो starting होता है, यहाँ पे occipital से देखे, पूरा back होक हम लोगों का नीचे तक यहाँ पे pelvic, जो हम लोगों का garden है, उसको उपर portion में खतम होता है, ये जो muscles है, पूरा back को support करता है, जिसका weakness के लिए, जिसका कोई भी problem के लिए, हम लोगों को गर्दन में या कमर में pain स्टार्ट होता है, वो muscles को ये solid करता है, ये उसको stretch करता है, उस थोरा सा पैरों में distance create कीजिए, straight खरा हुई है, पैरों में यहाँ पे आपको पहले जो मैंने shoulder rotation बता हुआ है, पैरों को थोरा सा नस्दीक लाना है, एक दम लगा नहीं देना है, थोरा सा नस्दीक लाना है, और इसको पैरों को थोरा सा distance create करना है, फिर comfort में खरा होके, फिर कि आपको ऐसे पंग तैंड सिंग्ड्र अभ्रार और यह सो करें आपको को को वांतरह हुआ कि तेंड टाइम क्लोक्वाइज वेस्ट रोटेशन 10 बसे करता है इसको जैको stretch करता है सायाटिका पेन हो लो बैक पेंड हो या कोई भी आपका यहां से कमर से शुरू होके जो बैंशे जरा जाता है वहाँ पर आपको यह जो वेश्ट रोटेशन है इसको अगर आप करते हैं इसको आप अपको करते हैं तो आपको improvement मिलेगा इसके बाद हम लोगों का आता है extension and flex extension west extension कमर का extension आपको ऐसे थोरो थोरा सा पैरों में gap रखके खरा होना है फिर कमर को सामने हर धकेल के हातों को पीछे रखके ऐसे करके वह extension करना है और 5 तक count करना है 5 count करना है 1 2 3 4 5 ज्यादा नहीं करना है 5 करते करते जब आप comfort हो जाएंगे फिर उसको 8 10 तक कर सकते हैं तो ऐसे करके आपने 5 count कर लिया कि फिर state होना है फिर आपको हाथ पैरों को close लाना है जब आप कमर को extend करेंगे तो पैरों में distance होना चाहिए जब flex करेंगे पैरों को नजदीग लाइए एकदम नजदीग थोर असा gap रखिए फिर हाथ को उपर उठाइए फिर ऐसे flex होई जितना हो सके आपको ज्यादा नहीं होना है आपको प्रिशार नहीं डामना है कॉंफोर्टिबली करना है और हाथ को उपर रखना है और ऐसे करके आपको flex होना है और और extension के टाइम में हाथ को आप ऐसे रख सकते हैं ऐसे रख सकते हैं या ऐसे भी रख सकते हैं यह extension and flexion तो दो मैंने बताया shoulder rotation, waist rotation, extension of waist, flexion of the waist अभी जो है twisting, twisting जो होता है waist और full spine का होता है तो इसमें दो आपको पध्धती में बताऊंगा एक हाथ को आप आप हाथ को ऐसे रख लीजिए या ऐसे रख लीजिए जो comfort आपको मैसूस हो और फिर ऐसे कीजिए जब भी body से दूर जाएगा आपका शरीर, शरीर से दूर आप जाएंगे तब आपको एक्जेल करना है सास छोड़ना है एक एक कर सकते हैं आप ट्विस्टिंग और जैसे हाथ में आपने में यहां पर मेरा स्टे तो है कोई लक्री भी सबर सकते ये कुछ भी ले सकते टार ले सकते हैं कोई भी कुछ भी ले सकते ऐसे करके ले सकते में यह अगर लक्री हुआ या कोई पॉस्टव जिंब्लक है इसको ऐसे पकड़िए यह आपका हो गया twisting of the waist and twisting of the spine फिर मैं यह सब करने के बाद मैंने पाच अभी poses बताएं यह पाच करने के बाद आपका आता है और एक pose जो थोरा सा मैं mobile को down कर लूँ कि देखिये जो यह आशन है इसको योगा में भी किया जाता है सामने का जो पैर है इसको थोरा सा दबाईए फिर ऐसे कीजिये फिर ऐसे कीजिसर के पाच दस दस तक गिनिए फिर छोड़ीजिये फिर इसको समने जो पैर है इसको ऐसे कीजिए दस तक गिनिये छोड़ दीजिए ऐसे करके एक exercise जो होता है यह stretching करने पर भी आपको बहुत ही फायदा मिलेगा अभी और कुछ exercise है और कुछ पोजेज है जैसे अगर आप खरे हैं तो आपको हाथ पीछे कर सकते हाथ पीछे करके नॉर्माली आप खरे हैं ज्यादा टाइम नहीं है तो ऐसे भी कर सकते हैं कि इससे भी है कि लेकिन हाथ का पोजीशन ऐसा होना चाहिए पाथ साब तक गिनी है यह ओफिश में उठके पूर्सी से आप कर सकते हैं इससे आपका stretching इमीडियेटली मिल जाता है थोड़ा थोड़ा करके सारा दिन में चार पाज़वार किया तो बहुत सारा stretching आपको मिल जाएगा इसके बाद भी अगर आपको टाइम मिलता है तो मेरे चैनल पे जो प्लेलिस्ट है योगा बोलके उसमें सर्भाइकल स्पाइन का जो एक्सराइज है और लंबर स्पाइन का जो एक्सराइज है दो वीडियो है वो वीडियो जरूर देखिएगा आपको मिल जाएगा तो आप वो वीडियो को जरूर देखिए और उस वो करने का कोशिश कीजिए भुजंगाशन और अर्द्रस अलबासन वहां पे एडवांस एक्सराइज भी कुछ दिखाए गया है तो अगर आप मेरे चैनल पे नया है चैनल को सब्सक्राइब करना बेल सब्सक्राइब बहुत सारे वीडियो मैं आपके लिए मैक्सिमाम डेज में कोशिश करता हूं कि लाता रहूं तो अगर कुछ इस बारे में जानना चाते तो कॉमेंट बोक्स में कॉमेंट करना मत भूलिएगा और मेरे साथ अगर कॉंटक करना चाते तो अल्ली वाट्साब नो कॉलार अलाओ 8617032935 मेरा फोन नामबर है दोस्तों नोट कर लिएगा 8617032935 नमस्कार दोस्तों